Hello everyone, yes this is Sovind sir, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से लेक्चर में। आरंभ 4.0 के अंदर हम आ चुके हैं ऑर्गेनिक Chemistry की तरफ। जी हाँ, ऑर्गेनिक Chemistry में जो पहला कंसेप्ट आ रहा है, पहला चैप्टर जो आ रहा है वो है हेलोजन डेरिवेटिव। तो हेलोजन डेरिवेटिव बच्चा जो आज मैं कंसेप्ट शुरू करने जा रहा हूं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर, पहले कुछ बेसिक्स बताऊंगा, डेफिनेशन क्या है, क्लासिफिकेशन क्या है, और उसके बाद हम जंप करेंगे बच्चा इसके आईयूपीएसी और प्रिपरेशन की तरफ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे बिल्कुल नए हो तो इस चैनल को कर लो बच्चा सब्सक्राइब, क्योंकि आपका जो सपोर्ट है वो हमें मोटिवेट करता है। यस, सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है, बस आपको सब्सक्राइब बटन ऑन करना है और कुछ भी नहीं करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो हेलोजन डेरिवेटिव है, सबसे पहले ये होता क्या है सर, ये हेलोजन डेरिवेटिव का मतलब क्या है sir, what do you mean by halogen derivative? Halogen derivative हम किसको बोलते हैं? तो बहुत ध्यान से देखना, जैसे मैंने बोला हेलोजन डेरिवेटिव मतलब आपके दिमाग में, आपके जहन में क्या चलना चाहिए। जब मैं बोलता हूं हेलोजन डेरिवेटिव्स तो आपके दिमाग में चलना चाहिए कि यार ये हेलोजन डेरिवेटिव्स बोला, ये निकलता कहां से होगा? ये निकलता है अल्केन से, जहां पर इस H को हटाएंगे और इसकी जगह पे X को लेकर आएंगे, that is called as halogen derivative. वैसा ही एरोमेटिक ले सकते हैं, जैसे कि ये बेंजीन रिंग है, आप ये समझ लो जनरल फॉर्म ना बना के आप ये भी बना सकते हो कि ये मेरे पास बेंजीन रिंग है, यहां से जो H है बच्चा उसको मैं हटा दूंगा और उसकी जगह पे कोई हलाइड लगा दूंगा। अगर ऐसा मैं कर रहा हूं तो ये जो कंपोनेंट बन रहे हैं दोनों, इसको मैं बोलूंगा यार ये हेलोजन डेरिवेटिव है। क्या है ये? हेलोजन डेरिवेटिव है। मतलब आप सिंपल लैंग्वेज में अगर देखेंगे तो आपको क्या नजर आ रहा है, replacement of hydrogen, replacement of hydrogen. ध्यान से देखना बच्चा, replacement of hydrogen by halogen. कहां पर सर? किसी एलिफेटिक या एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन के अंदर। ये एलिफेटिक है, ये एरोमेटिक है, खत्म कहानी। इतना ही बोलना है, बिल्कुल ऐसे ही बोलना है, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो आपका प्यारा सा डेफिनेशन हो जाएगा भाई। हेलोजन डेरिवेटिव किसको बोलते हैं जरा देख लो। तो हेलोजन डेरिवेटिव यहां पर दिखाई दे रहा हो आपको, the replacement of hydrogen from aliphatic और aromatic hydrocarbon. Yes और नो? किसकी मदद से? बाय अ हेलोजन एटम, एक हेलोजन एटम की मदद से। और जिस इसकी वजह से जो कंपाउंड बनता है उस कंपाउंड को बोलते हैं हेलोजन डेरिवेटिव्स। क्या बोलते हैं? हेलोजन डेरिवेटिव्स बोलते हैं। जैसे सी एच थ्री सी एल हो सकता है, C six H five B R हो सकता है, ये उसके कुछ एग्जांपल्स हैं। अब हम बात करने वाले कि जो हेलोजन डेरिवेटिव्स का क्लासिफिकेशन क्या होता है। ध्यान से देखना जरा, classification of halogen derivative, classification of halogen derivatives. यहां पर क्लासिफिकेशन जो होता है वो कई तरह का होता है। जैसे एक होता है based on number of halogen atom, ठीक है, एक होता है कि भाई based on number of halogen atom, मतलब सर हेलोजन कितने एटम अटैच है उसके बेस पर। जैसे हम बोलते हैं, आपने कई बार सुना होगा मोनो हेलोजन, इसके अंदर कैटेगरी आती है मोनो हेलोजन, यस। वैसे ही आता है पॉली हेलोजन, पॉली हेलोजन, पॉली के अंदर फिर निकलते हैं कि भाई ये डाई हेलोजन हो सकता है, ट्राई हेलोजन हो सकता है, ठीक है, टेट्रा हेलोजन हो सकता है मे बी, ठीक है, इस तरह से। सर ये होता क्या है, मोनो का मतलब जहां पर एक ही हेलोजन आपको दिखाई देगा, आपके आंसर में एक ही हेलोजन रहेगा। पॉली मतलब मोर देन वन हेलोजन रहेगा, दो हेलोजन हो सकते हैं, तीन हेलोजन हो सकते हैं, चार हेलोजन हो सकते हैं, इस तरह से कुछ क्लासिफिकेशन आते हैं। और दूसरा जो क्लासिफिकेशन निकलता है वो निकलता है based on, based on carbon skeleton, based on carbon skeleton on which halogen is bonded, on which halogen is attached, मतलब हेलोजन जिससे बॉन्ड बना रहा है उस कार्बन का नेचर कैसा है। जैसे एग्जांपल के लिए मैं बोलूंगा यार हेलो अल्केन, इसके अंदर टाइप आ सकता है हेलो अल्केन, मतलब ये अल्केन टाइप का है, मतलब कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड, उस पर हेलोजन अटैच है। हो सकता है हेलो अल्कीन भी ले लूं मैं, मतलब कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है उस पर हेलोजन है। हेलो अल्काइन भी ले लेता हूं, आप समझ रहे हैं कि नहीं, मतलब कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड है उस पर हेलोजन है। या हेलो अरीन ले लो, मतलब एरोमेटिक वाले के ऊपर हेलोजन एटम है। तो ये हमारे बेसिक क्लासिफिकेशन है जो आपको समझना है। एग्जाम में चांसेस है आने के, बिल्कुल नहीं। सर क्यों बता रहे हो, थोड़ा सा बेसिक ले रहा हूं क्योंकि आपको पता चलना चाहिए यार क्या है यहाँ पर। तो classification of halogen derivatives based on carbon skeleton on which halogen is bonded. इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो आपको क्या क्या मिलेगा जरा चेक करो। यहाँ पर मैं ले लेता हूँ, यहीं पर ले लेता हूं मैं, यहाँ पर मिलेगा जैसे कि हेलो अल्केन, इसके अंदर मिलेगा halo alkane, halo alkane. Sir क्या होता है हेलो अल्केन, एग्जांपल दिखा दो। C H three C H two B R ले लिया, कुछ ऐसे सिंगल बॉन्ड वाले। फिर मिलेंगे हेलो अल्कीन, ठीक है, जो हेलोजन एटम जिससे बॉन्ड बना रहा है वो डबल बॉन्ड का नेचर दिखाएगा। एग्जांपल में समझेगा आपको, C H two double bond C H C L, या मिल जाएगा हेलो अल्काइन, ठीक है, ये मिल जाएगा हेलो अल्काइन। फिर से देखो, halo alkene C H two double bond C H single bond, halo alkyne मतलब ये हो जाएगा बच्चा C H triple bond C C L. और उसके बाद है बच्चा आपके लिए halo arene, halo arene. Sir halo arene क्या है बोलो, हेलो अरीन है बेंजीन रिंग, इस तरह से बेंजीन रिंग ले लिया और यहां पर हमने ले लिया है बी आर। बोलो ये बात समझ में आई? तो ये जो एग्जांपल्स आपको दिखाई दे रहे हैं that example will come under this category. मतलब ये कौन सी कैटेगरी में, जहां पर कार्बन का स्केलेटन मैं देखता हूं, कार्बन का ढांचा देखता हूं कि वो कैसा है, सिंगल बॉन्ड वाला है उस पर हेलोजन एटम है, एटम अटैच है, कि डबल बॉन्ड वाले के ऊपर अटैच है, कि ट्रिपल बॉन्ड वाले के ऊपर अटैच है, कि एरोमेटिक के ऊपर अटैच है, किसके ऊपर अटैच है, वो हम यहाँ पर देखते हैं। फिर इसके बाद बात करते हैं बच्चा नेक्स्ट कंसेप्ट की जो होने वाला है based on number of halogen atom. तो बाय डिफॉल्ट मैंने पीछे बताया था कि भाई इसमें क्या आ सकता है, इसमें मोनो हेलोजन आ सकते हैं, तो मोनो हेलोजन देखो इस तरह से होगा, मोनो हेलोजन डेरिवेटिव, जहां पर एक ही हेलोजन एटम रहेगा, मात्र एक halogen atom, it contains only one halogen atom, it contains only one, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। फिर आगे आपको C H three, C H two, B R, C H three, C L, इस तरह से। फिर मैंने ले लिया डाई हेलोजन, सर आपने तो पॉली बोला था, हाँ पॉली के अंदर पॉली भी बोल सकते हो, बट ठीक है डाई बोला तो भी कोई दिक्कत नहीं है, डाई ले लिया बच्चा। डाई हेलोजन में क्या होता है, it contains two halogen atom, जहां पर दो हेलोजन एटम होंगे। जैसे एग्जांपल ले लो यहाँ पर कि मैंने एग्जांपल में ले लिया कि C H two single bond C H two, नीचे ले लिया सी एल सी एल, इस तरह से, इसको बोलते हैं डाई हेलोजन, ठीक है। फिर आप बोलेंगे सर इसमें ट्राई हेलोजन भी आ सकता है, बिल्कुल इस तरह से आप देखेंगे तो ट्राई हेलोजन भी आएगा, तीन हेलोजन तक आप बोलने वाले हो, और तीन से जो ज्यादा रहेंगे उसको आपने पॉली पॉली नाम दे दिया। ट्राई हेलोजन में क्या होगा, तीन हेलोजन होना जरूरी है, कंपाउंड में तीन हेलोजन होना चाहिए। तीन हेलोजन किसी भी तरीके से हो सकता है, जैसे कि C H C L three ले लिया, ये भी एग्जाम्पल हो सकता है कि भाई ट्राई हेलोजन है, खत्म बात। पॉली हेलोजन में आप बोलेंगे मोर देन थ्री ले लिया आपने, कुछ भी ले लो, मोर देन थ्री, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच कर दिया, सबकी वैलेंसी पूरा कर दो। इस तरह से भी एग्जाम्पल्स आ सकते हैं। बोलो समझ में आ रहा है, कोई डाउट है बच्चा? तो ये कुछ पॉली हेलोजन है जहां पर मोर देन थ्री आप लेने वाले हो, मोर देन थ्री आप लेने वाले हो। कोई दिक्कत है कहीं पर, कोई कंफ्यूजन? ये चीजें बड़ी आसान चल रही। अब मैं क्या डिस्कस करने वाला हूं, मेन जो यहां से चालू होने वाला है that is monohalogen derivative का प्योर क्लासिफिकेशन। तो ये जो पीछे आप देख रहे हो ना मोनोहेलोजन, अब इसका प्योर क्लासिफिकेशन यहां से स्टार्ट होने वाला है। मतलब आपका टाइटल जो है बच्चा यहां से एग्जाम में बनता है, यहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की शुरुआत हो रही है। प्रॉपर तरीके से बेसिक आपका खत्म हो चुका है। अल्काइल हैलाइड पहला कैटेगरी आता है किसके अंदर, मोनो हेलोजन डेरिवेटिव के अंदर पहला टॉपिक है alkyl halide, which is also considered as halo alkane. Sir halo alkane क्या होता है? सिंपल है, पीछे बताया था आपने, बट यहां पर वर्डिंग थोड़ी सी बदलनी पड़ेगी आपको। क्या बदलनी पड़ेगी सर? जो हेलो अल्केन होता है अगर आप उसको ऑब्जर्व करेंगे एग्जाम्पल में, तो ये है halo alkane C H three C H two B R. जो कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड है, बहुत ध्यान से देखना, एक एक चीज समझा रहा हूं। जो कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड होता है, जब भी कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड बनाएगा तो उसमें जो हाइब्रिडेशन निकल कर आता है वो एस पी थ्री होता है। कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड में हाइब्रिडेशन को बोलते हैं एस पी टू, और कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड में बोलते हैं एस पी। तो यहाँ पर जो आंसर निकलेगा बच्चा वो S P three, S P two, S P के रूप में बोलना होगा आंसर। तो फिलहाल फर्स्ट वाले केस में जो एग्जांपल मैं देख रहा हूँ, बी आर हमारा उस कार्बन से बॉन्ड बना रहा है जिसका नेचर एस पी थ्री वाला है, यस और नो, क्योंकि वो सिंगल बॉन्ड बना रहा है अपने आजू बाजू, तो इसी कैटेगरी को हमको समझना है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा बिल्कुल वही होने वाला है। इन अल्काइल हैलाइड अ हेलोजन का मतलब ये जो हेलोजन है, a halogen atom is bonded to S P three hybridized carbon atom. बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत है बच्चा? फिर से देखो, फिर से देखो, bonded to S P three hybridized carbon atom. क्या ये बात समझ में आ रही है? किससे बॉन्ड बना रहा है? एस पी थ्री वाले से बॉन्ड बना रहा है, which is a part of saturated hydrocarbon, जो आगे सैचुरेटेड मतलब सिंगल बॉन्ड वाले का ही पार्ट है। और ये फर्दर कितने पार्ट में डिवाइड होता है अल्काइल हैलाइड? ये तीन पार्ट में आगे वापस डिवाइड होता है। कौन कौन से? प्राइमरी अल्काइल हैलाइड, ध्यान से देखो जरा, Primary alkyl halide. Sir क्या होता है प्राइमरी अल्काइल हलाइड का मतलब है बच्चा, जहां पर आप कुछ इस तरह से बोलते हो, general form R C H two X के रूप में होता है, जहां पर हलाइड किसी प्राइमरी कार्बन से अटैच रहेगा। फिर दूसरा आने वाला है secondary alkyl halide, secondary alkyl halide, secondary alkyl halide, secondary alkyl halide R C H R, यहां पर ले लिया एक्स, ये सेकेंडरी है। फिर यहां पर लेने वाला हूं मैं tertiary alkyl halide, tertiary alkyl halide, tertiary alkyl halide है आपके पास आर, यहां पर भी आर, यहां पे आर और यहां पे एक्स ले लिया, ये टर्शरी अल्काइल हैलाइड है। चलेगा, तो ये अल्काइल हैलाइड आपका फर्दर क्लासिफिकेशन दिखाता है। ये कौन सा कैटेगरी था बच्चा? Number one alkyl halide. Number second क्या है सर? नंबर सेकंड आता है बच्चा आपका अलाइलिक हैलाइड। अब ये क्या है सर? ये नया टर्म सुनने के लिए मिल रहा है बिल्कुल। ये कौन से लोग हैं? तो अलाइलिक का मतलब क्या होता है जरा समझ लो। अलाइलिक का मतलब होता है बच्चा, जैसे कि मैं एग्जांपल ले रहा हूं, C H two double bond C H, फिर C H two B R ले लिया। इसको सेंटेंस को देखो अच्छे से, ये एग्जांपल देखो, सेंटेंस बनाओ। अलाइलिक हैलाइड में एक ऐसा अल्काइल हैलाइड है या ऐसा अलाइलिक हैलाइड है जिसमें halogen atom is bonded to S P three hybridized carbon atom, क्योंकि ये सिंगल बॉन्ड बना रहा है, but next to carbon carbon double bond, इसके नेक्स्ट में तुरंत कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड आना चाहिए। अगर ऐसा पैटर्न है तो हम बोलेंगे ये प्रॉपर अलाइलिक नेचर दिखा रहा है। जरा पढ़ो क्या लिखा है, in allylic halide halogen atom is bonded to sp3 hybridized carbon atom next to, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, next to carbon carbon double bond, next to carbon carbon double bond, उसको बोलते हैं अलाइलिक। बोलो समझ में आया? ये भी प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी नेचर दिखा सकता है, जैसे ये खुद ये प्राइमरी है, सेकंड एग्जांपल ले लिया तो कुछ इस तरह से आ जाएगा सेकेंडरी, ये देखो इस तरह से आ जाएगा, दिख रहा है बच्चा, ये सेकेंडरी आ जाएगा। टर्शरी में भी आप ऊपर सी एच थ्री लगा दो, सेकेंडरी आ जाएगा, टर्शरी आ जाएगा। तो इस तरह से एग्जांपल्स होते हैं। क्लियर है? अलाइलिक के बाद क्या आता है सर? अलाइलिक के बाद बच्चा आपको निकल कर आता है बेंजाइलिक। बेंजाइलिक हैलाइड क्या होता है देखो जरा, बेंजाइलिक हैलाइड किसको बोलते हैं? बड़ा सिंपल है, बेंजाइलिक अलाइलिक जैसा ही है कि अगर मैंने कोई बेंजीन रिंग बनाया और उस पर सी एच टू अटैच कर दिया है, मैंने क्या अटैच कर दिया उस पर सी एच टू अटैच कर दिया और यहाँ पर मैंने बी आर ले लिया, तो मैं क्या देख पा रहा हूँ कि ब्रोमीन जो है ना बच्चा वो एस पी थ्री वाले से बॉन्ड बना रहा है, लेकिन इसके नेक्स्ट पे क्या है, इसके नेक्स्ट में कोई तो एरोमेटिक रिंग है। अगर ऐसा पैटर्न दिखाई दिया तो हम बोलेंगे यार ये बेंजाइलिक नेचर दिखा रहा है, मतलब it is bonded to sp3 hybridized carbon atom, but next पे क्या होना चाहिए, नेक्स्ट में कोई एरोमेटिक रिंग होनी चाहिए। क्या ये बात समझ में आ रही है? क्या ये बात समझ में आ रही है बच्चा? हर एक बच्चे को समझ में आ रही है? कोई दिक्कत है किसी को कहीं पर भी? चेक करो जरा, एक एक चीज दिमाग की नसों में उतरनी चाहिए। अब इसके अंदर भी प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी आ सकता है, जैसे ये खुद ये प्राइमरी है, आपको सेकेंडरी लेना हुआ तो आप इस तरह से सेकेंडरी ले सकते हैं या टर्शरी ले सकते हैं। मैं टर्शरी ले लेता हूँ चलो आपके लिए। ये इस तरह से आप इसको टर्शरी पैटर्न में भी दिखा सकते हैं। टर्शरी का मतलब जनरली क्या होता है कि जो हालाइड अटैच होगा वो उस कार्बन से अटैच होगा जो तीन लोगों से अटैच है, प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी, इसको टर्शरी बोलते हैं, ठीक है। कोई दिक्कत है कहीं पर भी? चीजें आसान हो रही है। सर बेंजाइलिक के बाद क्या आएगा? बेंजाइलिक के बाद तब आता है बच्चा आपका विनाइलिक। विनाइलिक क्या होता है? जहां पर हेलो अल्किन होता है। हेलो अल्किन समझ में आ रहे हैं? जहां पर आप बात करने वाले हो कि सर मैं कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के ऊपर ही आपका हालाइड अटैच हो जाता है। देखो इस तरह से C H two double bond C H, इसी के ऊपर आपने सी एल अटैच कर दिया। तो ये सी एल किसके ऊपर अटैच है सर? ये तो एस पी टू वाले के ऊपर अटैच है, बिल्कुल सही जवाब। तो ये एस पी टू वाले से अगर अटैच होगा, एलिफेटिक का कार्बन रहेगा तो उसको बोलेंगे विनाइलिक। ये एग्जांपल ले लो, इसमें कोई प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी नहीं होता है। मतलब विनाइलिक हैलाइड वो हैलाइड होता है जहां पर halogen atom is bonded to S P two hybridized carbon atom. देखो ये इंपॉर्टेंट है ऑफ एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन। कोई दिक्कत, कोई डाउट? बिल्कुल नहीं। विनाइलिक के बाद क्या आता है सर? ये हेलो अल्किन भी इसको बोला जाता है। आप इसको ये याद रखना कि इसका एक और नाम हो सकता है, यहां पर अगर नहीं लिखा है तो आप समझ लो, it is also known as, it is also known as, it is also known as halo alkene. ये भी ध्यान देना, इसको हम हेलो अल्कीन के नाम से भी जानेंगे। फिर आ गया हेलो अल्काइन और हेलो अरीन, जो आप बेसिक चीजें आपने पीछे भी पढ़ा था। हेलो अल्काइन से ट्रिपल बॉन्ड है तो वो एसपी वाले से बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। एग्जाम्पल में आप बड़ा सिंपल एग्जाम्पल ले सकते हो कि सर कुछ तो ऐसा ले लिया आपने ट्रिपल बॉन्ड और उससे अटैच कर दिया बी आर या हेलोजन, जो कि एसपी वाले से बॉन्ड बनाएगा। देखो ये एसपी वाला है। और हेलो अरीन वाले में डायरेक्ट बेंजीन रिंग से बॉन्ड बनेगा जो कि sp2 वाला होगा, लेकिन एरोमेटिक का sp2 है। एक होता है विनाइल का sp2, यहां पर एरोमेटिक का sp2 है। देखो कैसे, जरा चेक करो, ये बी आर किससे अटैच है बच्चा? बी आर इस कार्बन से अटैच है, और ये कार्बन क्या बना रहा है? डबल बॉन्ड, मतलब ये नेचर क्या हो गया sp2 वाला। लेकिन ये sp2 एलिफेटिक का नहीं है, एरोमेटिक का है, वो इंपॉर्टेंट है। Halogen atom is bonded to sp2 hybridized carbon atom which is part of aromatic ring. Aromatic ring का पार्ट होना चाहिए। कोई दिक्कत है क्लासिफिकेशन तक कोई डाउट है कहीं पर भी किसी को भी? उम्मीद कर रहा हूं कि एकदम नसों में एक एक चीज बैठ रही होगी, सिर्फ चल नहीं रही बच्चा, एक एक चीज दिमाग की नसों में उतर रहा होगा कि कहां से एब्जॉर्ब हो रहा है। अब हम बात करेंगे आईयूपीएसी नेम की। आईयूपीएसी नेम में कुछ आपको थोड़ा सा होमवर्क टाइप में भी दूंगा, बट थोड़ा सा बताऊंगा कि कैसे करना होता है। आईयूपीएसी कॉमन नेम क्या होता है सर, जरा देख लो। तो जनरली अगर आप ऑब्जर्व करने जाएंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि यार ये जो कॉमन नेम होता है वो अपने को याद करना पड़ता है, बट कॉमन नेम का एक पैटर्न बता दूंगा जिससे कि आपके लिए थोड़ा सा आसानी आसान हो जाएगा, ठीक है।
देख लो सही तरीके से, एकदम मजेदार तरीके से आप कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। बस देखते चलो, ठंडे दिमाग से सिस्टमेटिक तरीके से देखते चलो। ये कॉमन नेम और आईयूपीएसी के लिए लिया, ठीक है। तो क्या क्या बच्चा मैंने, जैसे कि C H two C L two है सर, सी एच टू को बोलते हैं methylene, C H two is methylene, ठीक है, और सी एल टू है डाइक्लोराइड। तो कॉमन नेम क्या बन गया, मिथिलीन डाइक्लोराइड। ये कौन सा नाम है सर, कॉमन नेम है। ये कौन से नाम की बात कर रहा हूँ, कॉमन नेम की बात कर रहा हूँ। और ऊपर क्या है यहाँ पर, आईयूपीएसी नेम है, ठीक है, ये आईयूपीएसी नेम है। नाम आ गया मिथिलीन डाइक्लोराइड। अगर इसकी बात करेंगे, ये बड़ा प्यारा लग रहा है sir, C H three C H two मतलब इथाइल, और बी आर है तो नाम बन जाएगा ब्रोमाइड, तो नाम आ गया इथाइल ब्रोमाइड। पहले कॉमन नेम पे फोकस करते हैं। इसका नाम क्या है सर, जरा ध्यान से देखो, C H three C H, C H के नीचे सी एच, सी एल नीचे आ जाएगा, तो ये बन जाएगा आइसोप्रोपाइल क्लोराइड, आइसोप्रोपाइल क्लोराइड। इसकी बात करते हैं, बहुत बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं इसके अंदर। यस, कैमरा थोड़ा सा बंद हुआ है, रुक जाओ थोड़ा सा देख लेते हैं। कैमरा चालू हो गया है, यस, कैमरे का कुछ तो इश्यू हुआ, देखना पड़ेगा, ठीक है। वापस से मैं रिपीट कर रहा हूँ, जो बच्चे कंफ्यूज हो रहेंगे सर कैमरा बंद था इसलिए मैं समझ नहीं पाया, देख नहीं पाया, फिर से देख लो, फिर से देख ले बच्चा क्या हो रहा है, ठीक है, फिर से देख लो। यहाँ पे देखो मैंने कॉमन नेम स्टार्ट किया, यहाँ पे ये कॉमन नेम है। सबसे पहले C H two C L two, C H two का नाम क्या है सर, मिथिलीन, और सी एल क्या है, क्लोराइड, तो methylene dichloride, methylene dichloride common name हो गया। यहां पर जरा देखो C H three C H two है, C H three C H two क्या है सर, इथाइल, बी आर क्या है, ब्रोमाइड, तो नाम आ गया इथाइल ब्रोमाइड। क्लियर है। इसको क्या बोलेंगे, देखो ये अगर तोड़ेंगे तो ऐसा दिखेगा, जिसको नहीं समझ में आ रहा है, C H three C H के नीचे सी एल है और फिर सी एच थ्री, इस वजह से इसका नाम आएगा आइसोप्रोपाइल क्लोराइड, आइसोप्रोपाइल क्लोराइड। इसकी बात करते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग चीज है। इसको पहले मैं आपको दिखाता हूँ कैसा दिखता है ये। देखो ये रियल में ऐसा दिखेगा कि भाई ये सी एच थ्री, इसके ऊपर भी सी एच थ्री दिख रहा है, सी एच के ऊपर दो सी एच थ्री, फिर आगे सी एच टू के ऊपर बी आर। जब ऐसा कभी भी होगा कि जहां पर दो नंबर पे मिथाइल एज अ ब्रांच होगा उसको भी आइसो बोलते हैं, बट वो प्राइमरी नेचर का आइसो है, तो इसका नाम आएगा आइसो ब्यूटाइल ब्रोमाइड। ब्यूटाइल का आइसो ऐसा ही होता है, याद रखना इस बात को। ये सीधा सीधा लग रहा है कि सर एक ही कार्बन पे तीन अटैचमेंट है, आगे बी आर ले लिया, मतलब ये टर्ट ब्यूटाइल ब्रोमाइड बन गया, टर्ट ब्यूटाइल ब्रोमाइड बन चुका है। लास्ट एग्जांपल जरा देखो, ये भी बड़ा अच्छा कंपोनेंट दिख रहा है मुझे देख के। इसको अगर मैं तोड़ता हूँ तो ये ऐसा दिखेगा कि एक कार्बन के ऊपर तीन सी एच थ्री इस तरह से, फिर आगे बोला है C H two C L, तो ये प्राइमरी नेचर बन गया। और लगातार कार्बन के ऊपर दो दो ब्रांच आ गए, जैसे यहाँ पर एक ही ब्रांच आया था तो आइसो आ गया, दो दो ब्रांच को हम बोलेंगे नियो, तो नियो एक दो तीन चार पाँच, तो नियो पेंटाइल क्लोराइड आ जाएगा, नियोपेंटाइल क्लोराइड इसका नाम आ जाएगा। कोई कंफ्यूजन? सर आईयूपीएसी क्या होगा इसका? तो एक कार्बन है बच्चा, बिल्कुल मीथेन बनेगा। क्लोरो कितना है? दो है सर, नाम आ गया डाइक्लोरोमीथेन। सर कैसे लिख रहे हो, कोई रूल वूल है कि नहीं इसका? बिल्कुल, select the longest carbon chain in continuity और हेलोजन को पहले लिखना है, मतलब हेलो अल्केन, ये पैटर्न फॉलो करना है। लेकिन दो हेलो है तो डाई क्लोरो अल्केन में मीथेन, यहाँ पर ब्रोमो इथेन दिखाई दे रहा है, ब्रोमो, क्योंकि बी आर को क्या बोलेंगे हेलो के फॉर्म में ब्रोमो, और दो कार्बन सिंगल बॉन्ड में इथेन बन जाएंगे। यहाँ पर एक दो तीन, इसको देखो जरा, ये लॉन्गेस्ट कार्बन चेन में आ गया, लॉन्गेस्ट कार्बन चेन में एक दो नंबर पे क्लोरो आ गया, तो इसको नंबरिंग के साथ बताना पड़ेगा कि भाई दो नंबर पे क्लोरो है, तीन कार्बन से प्रोपेन है, नाम आ गया टू क्लोरोप्रोपेन। इसकी बात करेंगे तो एक दो तीन, तीन नंबर पे आ गया आपका अटैचमेंट, एक नंबर पे ब्रोमो, दो नंबर पे मिथाइल, तो one bromo two methyl propane, क्या बोलेंगे? एक नंबर पे ब्रोमो, दो नंबर पे मिथाइल और उसके बाद प्रोपेन आएगा, चलेगा। तीन कार्बन से क्या बन गया? प्रोपेन बन गया। क्लियर है? इसकी बात करेंगे तो ये देखो, ये सी एच थ्री इस तरह से था, ये भी सी एच थ्री, ये भी सी एच थ्री, देखो लगातार कितने कार्बन है? तीन, एक दो तीन, और दो नंबर पे ब्रोमो, दो नंबर पे मिथाइल, ये दो नंबर कर दो, बस इतना ही फर्क है। तो दो नंबर पे ब्रोमो, दो नंबर पे मिथाइल, लॉन्गेस्ट कार्बन चेन में तीन कार्बन, मतलब बन जाएगा प्रोपेन। इजी हो रहा है। इसके बाद क्या करेंगे जरा चेक करो, यहाँ पे देखो एक दो तीन, एक नंबर पे क्लोरो, दो नंबर पे दो मिथाइल, एक नंबर पे क्लोरो, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखना होता है नाम, क्लोरो का सी पहले आता है इसलिए मैं पहले लिख रहा हूं। तो वन नंबर पे क्लोरो, दो नंबर पे दो डाई मिथाइल आ जाएगा, और तीन कार्बन से क्या बोलेंगे बच्चा? प्रोपेन बोलेंगे। तो ये इसका पैटर्न होता है आईयूपीएसी और कॉमन नेम का। कोई दिक्कत है? कुछ और लेता हूं मैं कंपोनेंट जो कि थोड़ा सा एरोमेटिक पैटर्न में रहेंगे कुछ लोग। ये देखो जरा यहाँ पे, यहीं पे समझ लो, ज्यादा टेंशन नहीं लेना है। इसको क्या बोलेंगे बच्चा कॉमन नेम के लैंग्वेज में? सर ये विनाइल क्लोराइड दिख रहा है, बिल्कुल सही जवाब, कॉमन नेम विनाइल क्लोराइड। इसको बोलेंगे अलाइल ब्रोमाइड, याद आया कुछ? तीन कार्बन से मैंने बताया था आपको अलाइल ब्रोमाइड। इसको क्या बोलेंगे? दो कार्बन को एसिटिलीन बोलते हैं, याद आया कुछ? ये एसिटिलीन क्लोराइड जैसा हो जाएगा, चलेगा। इसको क्या बोलेंगे बच्चा? बेंजाइल आयोडाइड। क्या बोलेंगे? बेंजाइल आयोडाइड। ये कंपोनेंट क्या हो गया? देखो यहां पर ना अगर मैं इसको टॉलिन ले लेता हूं तो इसके रिस्पेक्ट में चार नंबर पे आइडो लग जाएगा। चार को कॉमन नेम के लैंग्वेज में पी बोलते हैं, पी आइडोटॉलिन आ गया। इसको क्या बोलेंगे? एक दो तीन, मतलब सर एम डाइक्लोरोबेंजीन बन जाएगा, एम डाइक्लोरोबेंजीन बन जाएगा, चलेगा। आईयूपीएसी नेम क्या होगा? सिंपल है, जो डबल बॉन्ड है काउंटिंग वहां से होगी। इसको रखने का एक ही लॉजिक है कि आपको मैं ये बता सकूं कि काउंटिंग कहां से होती है। डबल बॉन्ड और हेलोजन के अंदर बच्चा डबल बॉन्ड कहां से काउंटिंग होगी, इस बात का ध्यान देना। मतलब सर अब समझ में आ रहा है कि आईयूपीएसी क्या होगा इसका। तो जब मैं आईयूपीएसी की बात करूंगा तो इसके अंदर जो पहला कंपोनेंट होगा उसका आईयूपीएसी नेम क्या होगा? तो सर काउंटिंग यहां से होने वाली है, एक नंबर। अब यहीं से भी करेंगे तो भी चलेगा, एक ही नंबर आएगा। तो वन क्लोरो इथिन आ गया, या अगर आपने वन नहीं लगाया तो भी चलेगा, बिकॉज कहीं से भी काउंटिंग करो वो वन नंबर ही माना जाएगा। तो क्लोरो इथिन इसका आ गया। लेकिन इस केस में आपको नंबरिंग करना ही पड़ेगा।
अब डबल बॉन्ड यहां से नजदीक आ रहा है तो यहां से काउंटिंग करेंगे, एक दो तीन, तीन नंबर पे ब्रोमो, तो इसका राइट नाम होगा बच्चा थ्री ब्रोमो प्रोपीन। बहुत से लोग क्या करते हैं वन ब्रोमो प्रोपीन लिखकर आते हैं, बोलते हैं सर हमको कॉलेज में गलत दे दिया, क्योंकि आप गलत लिख रहे हो ना बच्चा। इसका नाम क्या होगा, इसका नाम हो जाएगा बच्चा क्लोरो इथाइन, क्योंकि ट्रिपल बॉन्ड है। इसका नाम क्या होगा, देखो इसका लॉन्गेस्ट कार्बन चेन इतना ही है, मतलब सर मीथेन, जी हाँ मीथेन, उसके ऊपर ब्रांच क्या है फिनाइल और आइडो, तो मैं क्या बोलूंगा भाई एक नंबर पे आइडो, अभी अननंबरिंग नहीं किया तो भी चलेगा क्योंकि एक ही नंबर है ना, तो आइडो फिनाइल मीथेन, आइडोफिनाइल मीथेन। इसका तो सिंपल है, जहां पे पी है वहां पे फोर कर दो, नाम आ गया फोर आइडोटॉलिन। वही काम नीचे रहेगा, जहां पर एम है वहां पे क्या करेंगे वन कॉमा थ्री ले लो, one comma three dichloro benzene. Check कर बच्चा, यस, उम्मीद कर रहा हूं कि नॉमेनक्लेचर एकदम बढ़िया समझ में आ गया। अब हम जंप करने वाले हैं प्रिपरेशन की तरफ। सारा प्रिपरेशन नहीं कराऊंगा, सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहा हूं। तो पहला जो लुकास रिएजेंट के ऊपर क्वेश्चन निकलता है, बहुत बार पूछा गया है, वो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। लुकास वाला क्वेश्चन कई बार आया हुआ है, और अगर आप लुकास वाला कर लेते हो, एच सी एल कर लेते हो, तो फिर एच I, H B R अपने आप आ जाएगा, है कि नहीं? थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा। P C L three, P C L five इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अल्कोहल चैप्टर में भी दिखते हैं, लेकिन जो S O C L two है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हम रिएक्शन में लुकास वाला करेंगे और थायोनिल क्लोराइड मतलब डार्जन मेथड करेंगे, और उसके बाद फिंकेलस्टीन रिएक्शन बाय डिफॉल्ट आता है, मार्कोवनिकॉफ रूल बाय डिफॉल्ट पूछा जाता है। तो ये सारी चीजें यहां पर देखने के लिए मिलेंगी। तो मेथड ऑफ प्रिपरेशन के अंदर ये मत बोलना सर मेथड ऑफ प्रिपरेशन पूरा क्यों नहीं है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, ये जो सीरीज है बच्चा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की सीरीज है, जहां पर सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किए जा रहे हैं, और ये सीरीज उन बच्चों को टारगेट है जिनका सिलेबस बाकी है, जिनका सिलेबस नहीं हो पा रहा है या जो कर चुके हैं, उनके लिए एक क्विक रिवीजन का काम करने वाला है, ठीक है। तो अल्काइल, अब मुझे अल्काइल बनाना है बाय यूजिंग हाइड्रोजन हैलाइड, तो इसमें मैं क्या लेने वाला हूं बच्चा, इसमें मैं लूंगा यूजिंग एच सी एल लूंगा, सिर्फ सब नहीं लेने वाला हूं, यूजिंग एच सी एल लेंगे। एच सी एल में भी मुझे अलग अलग तरह की चीजें होती है, तो मेरे पास है प्राइमरी अल्काइल हलाइड, मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, प्राइमरी अल्काइल बनाऊंगा, या मैं लिख लेता हूँ फ्रॉम प्राइमरी अल्कोहल लिख देता हूँ, चलो आपके लिए काम आसान कर देता हूँ। इसको लेंगे फ्रॉम अल्कोहल लिखा है ऑलरेडी, बट कौन सा अल्कोहल लेने वाले, यहाँ पर स्टार मार्क करके लिख देता हूँ प्राइमरी अल्कोहल। ध्यान से देखो जरा, आपको एकदम नसों में छप जाएगा सब कुछ। प्राइमरी अल्कोहल कैसे लेंगे, primary alcohol R C H two O H, क्या मिलाने की बात हो रही है सर, एच सी एल मिलाने की बात हो रही है। किसके प्रेजेंस में, यही चीज इंपॉर्टेंट है। इसको हम मिलाते हैं एनहाइड्रस जिंक क्लोराइड के प्रेजेंस में। जैसे इसको मिलाते हैं बच्चा, यहां से एच ओ एच पानी बाहर, और जो आंसर निकल कर आता है R C H two C L, R C H two C L, इसको बोलते हैं बच्चा वन डिग्री अल्काइल क्लोराइड।
वन डिग्री अल्काइल क्लोराइड बोलते हैं। बोलो कोई डाउट है किसी को कहीं पर भी? ये हमारा है, इस समय अगर देखेंगे तो वन डिग्री अल्कोहल है, इसको बोलते हैं जनरल रिएक्शन। और HCl और एनहाइड्रस जिंक क्लोराइड जो होता है, अच्छा यूजिंग HCl यहाँ पर दिया हुआ, चलो अच्छी बात है। इसका थियरी देखो यहाँ पर है, when primary alcohol is reacted with hydrochloric acid in presence of anhydrous zinc chloride, तब ये क्या देगा बच्चा आपको जिंक, जिंक क्लोराइड, तभी आपको क्या देगा, ये देगा प्राइमरी अल्काइल क्लोराइड। यहाँ पे जनरल थियरी हो गया, मैंने रिएक्शन दिखा दिया। अब मैं एग्जांपल ले लेता हूँ नीचे, जनरल रिएक्शन मैंने पीछे दिखाया था, ठीक है, एग्जाम्पल ले लेता हूँ। चलो एग्जाम्पल क्या है सर, मैंने ले लिया भाई C H three C H two O H और यहाँ पर ले लिया H C L, famous example जिसके चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं एग्जाम में बनने के। एनहाइड्रस जिंक क्लोराइड के प्रेजेंस में इसको हीट कर दिया, बाहर क्या जाएगा सर, यहाँ से एच ओ एच पानी बाहर। बोलो आंसर क्या बनेगा, आंसर बन जाएगा C H three C H two C L और इस प्रोसेस में एच टू ओ बाहर चला गया। इसका नाम क्या है सर, इसका नाम है इथाइल क्लोराइड। अल्काइल हैलाइड बना कि नहीं बना? यस सर। ये क्या है बच्चा, इथाइल अल्कोहल है। कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? क्या ये यूजिंग एचसीएल में प्राइमरी के बारे में समझ में आ गया? अब हम बात करेंगे थोड़ा सा सेकेंडरी भी ले लो यहाँ पर। तो जनरल पार्ट में अगर मैं ले लेता हूँ सेकेंडरी अल्कोहल, समझो इस तरह से मैंने ले लिया सेकेंडरी अल्कोहल। रिएक्शन कैसे करेंगे, रिएक्शन में कोई दिक्कत नहीं है। R C H R O H ले लिया, यहाँ पर डाल दिया H C L. H C L डालने के बाद कंडीशन हम वही रखने वाले हैं, ठीक है। हमारा जो आंसर बनेगा बच्चा, यहाँ से H यहाँ से ओ एच, ये पानी बाहर चला गया। जैसे पानी बाहर जाएगा वैसे ही आर सी एच आर ये सी एल आ गया, यहाँ से बच्चा पानी जो है कि बाहर जा चुका है। इसको बोलेंगे सेकेंडरी अल्काइल क्लोराइड मिल चुका है। और ये है मेरे पास सेकेंडरी अल्कोहल। क्या एक एक चीज दिमाग की नसों में उतर रही है? फिर हम बात करेंगे इसके एग्जाम्पल्स की। आर की जगह पे जो फेमस एग्जाम्पल होता है, जिनको नहीं पता है उनको बता दो, ये होता है बच्चा आइसोप्रोपाइल अल्कोहल। आइसोप्रोपाइल अल्कोहल क्या मिलाएंगे सर, HCl मिला दिया। किसके प्रेजेंस में मिलाएंगे सर, एनहाइड्रस जिंक क्लोराइड के प्रेजेंस में मिला दिया। जैसे मैं ये एनहाइड्रस जिंक क्लोराइड के प्रेजेंस में मिलाऊंगा बच्चा, बोलो क्या बन जाएगा, यहां से H यहां से OH, सर ये पानी बाहर चला गया, तो आंसर क्या बनेगा, आंसर बन जाएगा C H three C H, यहां पर आ गया सी एल, यहां पे आ गया सी एच थ्री, ये बाहर चला गया। This is called as isopropyl chloride, isopropyl chloride.
चलेगा। ऐसे ही टर्शरी भी करेगा आपके लिए। तो टर्शरी में सबसे बड़ी बात होती है कि टर्शरी का रिएक्शन फास्ट होता है, इसकी रिएक्टिविटी ज्यादा होती है बच्चा, and due to high reactivity tertiary alcohol ले लो, ड्यू टू हाई रिएक्टिविटी बोलो क्या होगा, हाई रिएक्टिविटी की वजह से बच्चा ये जो कंपोनेंट है एनहाइड्रस के बिना भी रिएक्शन कर सकता है, मतलब एनहाइड्रस जो जिंक क्लोराइड है उसके बिना भी ये रिएक्शन हो जाएगा, बिकॉज इसकी रिएक्टिविटी ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर आंसर कुछ ऐसा बन जाएगा। बोलो ये बात समझ में आई? ये बन गया आपके लिए, और यहाँ से पानी जो है बाहर चला गया। कोई दिक्कत है बच्चा, कोई डाउट है? एग्जाम्पल्स देखो, चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी। आर की जगह पे मैंने ले लिया सी एच थ्री, यहाँ पे ले लिया मैंने सी एच थ्री, यहाँ पे ले लिया मैंने C H three O H. क्या मिलाने की बात हो रही है? एच सी एल। क्या कंडीशन आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा। क्यों सर? क्योंकि टर्शरी अल्कोहल जो होता है रिएक्शन के मामले में या रिएक्टिविटी के मामले में काफ़ी रिएक्टिव माना जाता है, इसीलिए वो रिएक्शन नहीं करेगा। तो ये हमारा प्यारा सा आंसर कुछ ऐसा बन जाएगा। कोई दिक्कत? नाम क्या होगा सर? नाम इंपॉर्टेंट है, टर्ट ब्यूटाइल अल्कोहल। क्या नाम है इसका? टर्ट ब्यूटाइल अल्कोहल से क्या बनेगा? टर्ट ब्यूटाइल क्लोराइड बन जाएगा, टर्ट ब्यूटाइल क्लोराइड बन जाएगा। कोई दिक्कत बच्चा, कोई डाउट यहां पर? तो ये हमारे पास पूरा इंफॉर्मेशन यहाँ पे खत्म हुआ। अब आते हैं इसमें एक चीज और ध्यान देना, एक नोट लिखा के दे देता हूं आपको मैं, एक नोट लिख लो जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। जो आपने देखा कि एच सी एल और जो एनहाइड्रस जिंक क्लोराइड होता है, इसके मिक्सचर को हम बोलते हैं लुकास रिएजेंट। बोर्ड एग्जाम में एक एक मार्क के लिए भी पूछा जाता है, तो आप ये टिक मार्क करके आएंगे कि भाई लुकास रिएजेंट जो होता है एच सी एल और एनहाइड्रस जिंक क्लोराइड के मिक्सचर को बोला जाता है। पिक्चर क्लियर है? चलिए आ जाते हैं नए टॉपिक की तरफ, जो है आपके लिए फ्रॉम थायोनिल क्लोराइड, जिसको सल्फोनिल क्लोराइड बोलते हैं, S O C L two बोलते हैं, डार्जन मेथड के नाम से भी जाना जाता है। थियरी नीचे लिखा हुआ है, पहले मैं जनरल पार्ट लिख देता हूं, थोड़ा सा जनरल पार्ट जरा समझो। जैसे कि मैंने ले लिया आर ओ एच ले लिया, इसमें मिला दिया बच्चा S O C L two in presence of pyridine लेते हैं, पायरिडीन, और इसको रिफ्लक्स करते हैं। रिफ्लक्स मतलब घोलना, इसको घोलते हैं आपस में। अब यहां से OH चला गया बाहर, उसके जगह पे सी एल आ गया, तो आंसर क्या बन गया? आर सी एल बन जाएगा। यहां पर एच और सी एल, एच सी एल बनेगा जो कि गैस के फॉर्म में होते हैं, और यहाँ पर एस और ओ मिलके बन जाएंगे एस ओ टू जो कि गैस के फॉर्म में होंगे। तो यहाँ पर जो अल्काइल क्लोराइड बनता है ना, वो मेजरली प्योर फॉर्म में बनता है, इसलिए इस मेथड को काफी इंपॉर्टेंस दिया गया है। अगर ये आपके सामने रिएक्शन है, समझो, मान के चलो कि ये रिएक्शन है, एग्जाम्पल है एक्चुअली ये, तो इस एग्जाम्पल को मैं जरा यहाँ पे नीचे दिखा रहा हूँ। मिथाइल अल्कोहल ले लो, C H three C H two O H, क्या मिलाएंगे सर? S O C L two मिलाएंगे। क्या करेंगे सर? पायरिडीन के प्रेजेंस में, ध्यान से सुनना बच्चा, इसको रिफ्लक्स करेंगे, ठीक है। और यहां से आप देखेंगे कि यहां से OH टूटेगा, उसकी जगह पे Cl आ गया। जैसे ये Cl आएगा आपका आंसर बन जाएगा C H three C H two C L. यहाँ से HCl बाहर चला गया जो कि गैस के फॉर्म में बनेगा, और SO2 बाहर चला गया जो कि गैस के फॉर्म में बनेगा। इसका नाम आ जाएगा इथाइल क्लोराइड। कोई दिक्कत है? ये अपने आप में काफी इंटरेस्टिंग या काफी कह सकते हैं कि बेस्ट मेथड माना जाता है। उसका रीजन क्या है? इसका रीजन ये है कि भाई जो HCl और SO2 जो बाय प्रोडक्ट बनते हैं वो गैसियस फॉर्म में बनते हैं, जिसका इंफॉर्मेशन यहाँ पे लिखा है। This method of preparation of alkyl chloride is the best method. क्यों सर? बिकॉज बाय प्रोडक्ट जो होते हैं HCl और SO2 जो फॉर्म होते हैं they are in basically gaseous state. और पायरिडीन जो होता है बच्चा एक बेस होता है जो न्यूट्रलाइज करने की मदद में आता है किसको? एसिड को। जो एसिड को क्या करता है बच्चा? न्यूट्रलाइज कर देता है। तो उम्मीद कर रहा हूं कि यहां तक आपको बढ़िया समझ में आया होगा। अगले लेक्चर में हम इसके अगले टॉपिक की बात करेंगे। और जितने भी बच्चे इस लेक्चर को देख रहे हैं हेलोजन डेरिवेटिव, अगर आप हमारा ये इंपॉर्टेंट सेशन भी देख लेते हो पूरा का पूरा, तीन से चार लेक्चर में ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। आप गारंटी बोल रहा हूँ कि आपको ऑर्गेनिक में अलग से माथा पच्ची नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ इतना करके जाओ, बढ़िया से आपको मार्क्स मिल जाएंगे। ठीक है, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंद, जय महाराष्ट्र। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, चलो बाय।